नमस्कार पसफ़ा लगवाईओं तो पसफ़ा लगवाईओं आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल प्यांका दिनू डेरी फाम में तो दोस्तों आज हमाएं गुजरात में और गुजरात में कोडिनार के आसपास का एरिया है तो पूरा एड्रेस जानते हैं बय सब्सक्राइब करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें तो स्टार्ट करते हैं नमस्कार बया नमस्कार तो एक बार आपका एड्रेस बता दीजिए गाउं बोरवाव तालुका तालाला चिलागीर सोमनाथ तो अभी आपके पास में टोटल पचास वेंस ह चोटे से लेके बड़े सारे मिला के ना तो एक बार आप विजिट करवा दीजिए इदर से यह आप देख रहे हो यह इस परकार से फारम है अभी दिन का टाइम हो रहा है इभी सुबे का टाइम है सुबे में देखे तो अभी नो बज़ रहे हैं नो बज़े से पहले आठ क्या विजिए इथर बंध दे तो यह सब आप देखर हो हमें यह थोड़ी बहुत नम्चेरिया जानते किसका इंको रखते थे तो पर जैसे की अब मिया आदे कि वी कितने गण्टा तक बार बनी रहे गी एँज आ चा बारा-बिज़ तक बार रहे कि आरा-बज़े बाद मे 12 बज़े के बाद दे इसको नहला के अंदर जाने देगे niveól जो लोग और नहला के अंदर नोखर्म को नुक्सानिना करें जाता है जो जाता है जाता है तो जाता है कितना प्रेसिट रूपय तक हो जाता है तो अच्छा है, कितना किया हो जाता है मैने का बिल पंपॉञ कि मेहने का स़ड़े 5ुलाग का 20 वे चाही मां हो जाता है खर्चा सारा लेबर अगेरा रखी होंगी यह गल दो 이öी को था सब्या निच्छा कितना थिजाता है 下去 10 customers का 1 तो problem तो दूद की केपिसिटी कितनी है यहां पर यहां पर दूद देने वाली भैस है बहुत अच्छी मिल्क वाली है सोला लीटर से प्तीस लीटर दू देने वाली भैस है इसना जाबराबादी के अंदर बहुत अच्छी चीची टोप वाली क्वालिटि ऐबीड बलेतซे थे प्रश्वी में अच्छा कही है वाय। उसको कितना खिलाता है दो कितना थे घुटते हैं जो ज्यादा रिखिलता है, उसको कितना खिलाता है? और बैसे सब्सक्राइब दूरे गोड़ जय एक पापड़ी यहादा हमाने हम रहा है। का देखे तो 9 kg अच्छा 9 kg खिलाते हैं बहुत बड़ी आदेख लो 9 kg खिलाते हैं जो 12 लिटर टाइम का दूद देती 25 लिटर दूद देने वाली भैस को 9 kg तक फीड खिलाते हैं और हरे चारे में सुके में क्या खिलाते हो निपियर गास है अब ये खेत में लगा रखाई य क्या पर डालना है मैं जो माणडवी का चारा रहातहे हो बातू आता है और पूरे दिन मतलब कितनी बार चारा डालते हो दो बार डालते हैं बत बड़ी आ है तो आहा नहीं ऐए तब बड़ी और अच्छा मिल्क दे रही हैं आँ बहुत सारी चखे देखते हुं थάνने कर डेखते यहां पर यहां प सारी बार गाने की जूगे shrug ज में दोनों तरप एंड़ सारी 正 this बाकि दो पूरे भारंपों को देखने का नहीं मिलेगा फोस्तु देख लो पूरे घुले में बैठी है अंदर पका है नीचे थोड़े मालब दो-तीन गंटा तर कुछे में आराम से बेट जाती है अधी ब्रह बार वगेरा तो नहीं ले जाती है बारिस के मोसम में जाती है ब प्रश्के बना रीक, यह पूरा फ़रम ला अंधर भी शेट बना रखा और बहुरी है, तो यह पानी की वैवस्ता इदर बाहर के से होती है, वह अंदर पानी की वैवस्ता भी, मतलब कर रहा है खाने की जगे के पास में, आपको अंदर का सेट हैं, किस प्रकार से बना रखा है तो या पर रात में रहता है क्यों भ सेर को इसलिए बागी कमफ्लीट होने के बाद में तो बाहरी रही रही है तो इसलिए देख लो दो जिगे एक तो अंदर पेग सेड एक खुला है ताकि इनको दो जिगे मलो अच्छा खुला वातारून मिल सके और चलने से इनका सरीर भी अच्छा रहता है थोड़ी देर बाहर आज अप्ड़क से और की साइड में पर फेंस बंचा लिए ये पानी के लिए तो एक बेहंस यह दो दो फेंस इसके अंदर पानी भी लेचे है इसके अंदर पिले के एचांड़ पिलेis जो लो उर बेस अंदर भी बना रका है तो कोई घंड़ी बागरा नहीं है एकल में पंके के विएस्ता के रखिए अच्थी हो mismos, इसकार के यहां पे अच्छी के वाया है और यह दर दोनु सड़्ड बना रखिए ताक दोनु साइड वैसों को बाद सकते हैं और दर सकता हैं और अगर को फीड रख रखा है इस दुरकार की यहां पर वस्ता हैं, बहुत ही अच्छी वस्ता कर रखिये बयाने, तो दस्तु आज की वीडियो यही पेंड करते हैं, मिलते हैं अगले वीडियो में वीडियो अच्छी लगे तो कमेंड करके बताना